Hello my lovely viewer, welcome back vijeta Vlogs. आज के वीडियो में हम जानेंगे स्क्रब के बेनिफिट के बारे में, स्क्रब कैसे हमारी स्किन को डैमेज कर देती है अगर आप भी ये मिस्टेक करते हैं तो, और स्क्रब करने का सही तरीका क्या है, सब कुछ हम डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें बिना स्किप किए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे बिग लाइक करें और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ भी इसे शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प हो सके। और हाँ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर ले और भी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, let's get started. तो सबसे पहले जानते हैं स्क्रब के बेनिफिट के बारे में। सॉफ्ट क्लियर ग्लोइंग स्किन के लिए हर कोई स्क्रब का इस्तेमाल करता है, क्योंकि स्क्रब के अंदर ऐसे छोटे छोटे पार्टिकल्स पाए जाते हैं जो कि हमारे डेड सेल को रिमूव करने में बहुत ज्यादा हेल्प कर देते हैं। फेस को डलने से बचाने के लिए, क्लियर ग्लोइंग स्किन पाने के लिए वीक में कम से कम वन बार आपको स्क्रब जरूर करना चाहिए। ये हमारे डेड सेल को हटाने के साथ साथ ओपन पोर्स को डीपली क्लीन करने का काम करते हैं, जिससे ब्लैक हेड व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम्स, पिंपल्स की प्रॉब्लम्स कम हो जाती हैं और हमारे रिंकल्स भी इससे रिमूव होते हैं, डार्क स्पेसेस जो होते हैं वो भी इससे रिमूव हो जाते हैं। इसके ढेरों सारे फायदे हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को स्क्रब करने का सही तरीका पता नहीं होता है, जिससे वो जाने अनजाने में बहुत सारे मिस्टेक कर बैठते हैं, जिससे उनकी स्किन के डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कहीं आप भी तो ये मिस्टेक नहीं करते हैं। तो चलिए जानते हैं स्क्रब करने का आखिर सही तरीका है क्या। अगर आपके फेस पे मेकअप है या किसी भी तरह की गंदगी है तो पहले अपने स्किन को अच्छे से आप क्लीन कर लें, या फेस वॉश से या मेकअप रिमूवर से, उसके बाद से आप स्क्रब करें, क्योंकि ये पोर्स के अंदर तक जा सकती हैं, इसलिए पहले फेस को क्लीन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और हमेशा स्क्रब अपने स्किन के अकॉर्डिंग ही चूज करें, डायरेक्टली कभी आपको स्क्रबिंग नहीं करना। पहले फेस को अच्छे से गीला कर लें, फिर थोड़ी सी क्वांटिटी में स्क्रब अपने हथेली पे लें और उसे भी गीला करके हाथों से रफ करके बहुत ही लाइटली हैंड से आपको स्क्रब करना है, सर्कुलर मोशन में करना है। और दस से बीस सेकेंड से ज्यादा आपको किसी भी एक जगह तक स्क्रबिंग बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इससे रेसेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, ये आपकी स्किन को डैमेज कर सकते हैं। और जहां भी आपके फेस पे ब्लैक हेड व्हाइट हेड की प्रॉब्लम है वहां पे आप ज्यादा देर तक स्क्रबिंग कर सकते हैं। अगर आप रोजाना स्क्रब करती हैं तो ये आपके स्किन को बेनिफिट देने के बजाय डैमेज कर सकता है, इसलिए वीक में एक से दो बार से अधिक आपको स्क्रब बिल्कुल भी नहीं करना है। स्क्रब अप्लाई करने से पहले आप अपने फेस पे स्टीम जरूर ले लें। इससे क्या होगा कि हमारे जो डेड स्किन है, ब्लैक हेड व्हाइट हेड है, वो लूज हो जाते हैं, जिससे बहुत ही इजीली वो स्क्रब करने से रिमूव हो जाते हैं। अगर आप होम मेड स्क्रब का यूज करते हैं तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि वो दरदरा तो हो लेकिन बारीक दरदरा हो, जिससे हमारी स्किन को डैमेज ना कर सके।
ये सच है कि बहुत ज़्यादा स्क्रब नहीं करना चाहिए, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा गैप रखने से भी हमें कोई भी बेनिफिट नहीं मिल पाता है। अगर आप भी क्लीन और क्लियर स्किन चाहते हैं, स्किन को ग्लोइंग बनाना चाहते हैं तो स्क्रब का यूज जरूर करें। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो वीक में एक बार, ऑयली है तो वीक में दो बार अपने फेस पे स्क्रब का इस्तेमाल जरूर करें और टू मिनट से ज्यादा आपको अपने फेस पे स्क्रब बिल्कुल भी नहीं करना है। अब बात करते हैं किस एज में हमें स्क्रब को अपने फेस पे अप्लाई करना चाहिए। इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है। टीन एजर में ही हमारे स्किन पे प्रॉब्लम्स निकलने स्टार्ट हो जाते हैं, डेड सेल्स और ब्लैक एंड व्हाइट की प्रॉब्लम्स आम होती है, तो उस एज में आप स्क्रब का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम जानते हैं कि इससे हमारे स्किन को क्या क्या नुकसान होते हैं। बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी में स्क्रब का यूज करने से ये हमारे स्किन को डैमेज कर सकती हैं और वीक में थ्री से फोर बार स्क्रब करने से ये हमारे स्किन को ड्राई कर देती हैं, जिससे हमारे स्किन के रंगत उड़ने के भी चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आपकी भी स्किन सेंसिटिव है तो आपके फेस पे रेडनेस और ईचिंग की प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो इन सारे प्रॉब्लम से बचने के लिए आप हमेशा स्क्रब अपने स्किन टाइप ही चूज करें और किसी एक्सपर्ट के अनुसार इसका यूज करें। तो भी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो मिलते हैं और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Take care, bye bye, thanks for watching.